हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number 137 B, जो कि 20 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है। एंड आज का सब्जेक्ट है बच्चों EVS, और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी बुक लुकिंग अराउंड से यूनिट 22, जिसका नाम है Right Left. तो बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे एंड Class 3 के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या फिर सी, जो भी सेक्शन है आप लिखेंगे। तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, एक जगह से दूसरी जगह जाते हुए हम बहुत से रास्तों यानी मार्गों का प्रयोग करते हैं। रास्तों में ऐसे बहुत सारे चिन्ह यानी साइन होते हैं जो हमें हमारे गंतव्य यानी कि डेस्टिनेशन तक पहुंचने में मदद करते हैं तथा विभिन्न सावधानियों के बारे में सूचित करते हैं। तो चलिए बच्चों, आज हम ऐसे विभिन्न चिन्हों के बारे में जानते हैं। तो अगर आप रास्ते पर ध्यान देते हुए चलते हैं तो आपने कुछ चिन्हों को ज़रूर ध्यान दिया होगा और उन सभी चिन्हों का कुछ ना कुछ मतलब होता है। तो एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत से ऐसे चिन्ह दिखाई देते हैं जो अलग-अलग चीज़ों को दर्शाते हैं, यानी उन चिन्हों का कुछ मतलब होता है। तो उनका मतलब हमें समझना ज़रूरी होता है जिससे हम सही तरीके से यात्रा कर सकें और सुरक्षित रह सकें। ठीक है बच्चों, तो नीचे यहाँ पे हमें कुछ चिन्ह दिखा रखे हैं और इन चिन्हों का मतलब यहाँ पे हमें संकेत बॉक्स में दिखा रखा है। ठीक है, तो हमें पहचानना है कि किस चिन्ह का क्या मतलब है। जैसे कि पहला वाला चिन्ह है जिसमें पी बना के एक कट लगाया हुआ है, ये दिखाता है कि गाड़ी खड़ी ना करें। तो पहले वाले चित्र का मतलब है कि यहाँ पे गाड़ी खड़ी ना करें। जो दूसरा चित्र है उसमें दिखा रखा है कि स्मोकिंग ना करें, यानी कि धूम्रपान निषेध है, तो ये दूसरे वाले चित्र में आएगा। तीसरे वाले चित्र में आपको एक रेलगाड़ी दिखा रखी है, तो आपको यहाँ पे दिखा रखा है रेलगाड़ी, तो ये है तीसरे चित्र में। चौथे चित्र में आपको हॉर्न दिखा के उस पर क्रॉस लगाया हुआ है, यानी कि हॉर्न ना बजाएं। ठीक है, पांचवें चित्र में मोबाइल फ़ोन बना के फिर क्रॉस किया हुआ है, इसका मतलब है कि मोबाइल का प्रयोग वर्जित है, यानी कि मना है। छठे में आपको दिखा रखा है जेब्रा क्रॉसिंग और सातवें में दिखा रखा है कचरा ना फैलाएं। सातवें वाले निशान का मतलब, चिन्ह का मतलब है कि कचरा ना फैलाएं। ठीक है, तो पहला प्रश्न कंप्लीट हो गया।
अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें हमें कह रखा है कि नीचे दिए गए नक्शे में दर्शाए गए चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए एवं पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। तो हमें बच्चों यहाँ पे देखो क्या दिखा रखा है, हमें यहाँ पे एक नक्शा दिखा रखा है। इस नक्शे में हमें बहुत सारी चीज़ें दिखा रखी हैं। अब यहाँ पे हमें इनको ध्यान से देखना है कि कौन सी चीज़ें हैं, इसका क्या मतलब है। और उसके बाद हमें देखो यहाँ पे कुछ प्रश्न दे रखे हैं और इन सभी प्रश्नों के हमें उत्तर लिखने हैं, ठीक है। देखो जैसे कि सबसे पहले जहाँ पे भी ये निशान है इसका मतलब है कि यहाँ पे घर है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे घर कहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है और यहाँ पे है। इसके बाद ये हैं पेड़ सारे। उसके बाद है हैंड पंप, तो हैंड पंप यहाँ पे है। ये इसका मतलब है गेट, तो देखो यहाँ पे गेट दिखा रखा है। इसके अलावा इसका मतलब है कुआं, तो इस नक्शे में यहाँ पे कुआं दिखा रखा है। फिर ये है बस स्टॉप, तो यहाँ पे दिखाया हुआ है। ये है डाकघर, तो यहाँ पे दिखाया हुआ है। ये है अस्पताल, हॉस्पिटल यहाँ दिखाया हुआ है। फिर दुकान यहाँ पे दिखाया हुआ है और फिर है स्कूल जो कि यहाँ पे दिखाया हुआ है, ठीक है। तो नक्शे को हमने अच्छे से समझ लिया। अब हमें प्रश्न ये पूछा हुआ है कि नक्शे में कितने पेड़ हैं। तो देखो कितने पेड़ हैं बच्चों, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इस प्रश्न का आप उत्तर क्या लिखेंगे, पाँच, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि नक्शे में अस्पताल के सामने क्या है। तो अस्पताल के बिल्कुल सामने यहाँ पे क्या है बच्चों, ये है गेट। तो आप दूसरे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे गेट। तीसरा प्रश्न है कि नक्शे में स्कूल के पास पेड़ है या नहीं है। तो स्कूल यहाँ पे है और यहाँ पे देखो बगल में पेड़ भी है, तो आप लिखेंगे पेड़ है। चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ तीसरे प्रश्न का उत्तर आप लिखेंगे पेड़ है, ठीक है। चौथा प्रश्न है कि नक्शे से देखकर घर का चिन्ह अपनी कॉपी में बनाइए। तो देखो घर का निशान क्या है, ये वाला निशान है, तो सेम ऐसे ही इस निशान को आप अपनी कॉपी में बनाएंगे। पांचवा प्रश्न है कि नक्शे में कितनी दुकानें दर्शाई गई हैं। तो दुकान बच्चों देखो इस तरीके से है और पूरे नक्शे में हमें सिर्फ दुकान यहाँ पे दिखाई हुई है, तो कितनी दुकान है यहाँ पे, एक। छठा प्रश्न है कि नक्शे में दिखाए गए सभी चिन्हों की सूची बनाइए। तो आपको करना क्या है कि जितने भी यहाँ पे चिन्ह हैं इन सबको अपनी कॉपी में बनाना है और साथ ही साथ इसका जो नाम है वो भी लिखेंगे, यानी इस पूरे चित्र को आप अपनी कॉपी में बना देंगे, नाम भी लिखेंगे, ठीक है।
अब एक एक्टिविटी दे रखी है कि घर में उपलब्ध गत्तों की सहायता से अपना पसंदीदा चित्र बनाइए एवं अपने टीचर के साथ साझा कीजिए। तो आपको क्या करना है कि आपको अपना पसंदीदा चित्र बनाना है और उसके बाद उस चित्र को अपने टीचर के साथ शेयर भी करना है, ठीक है। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों के साथ विभिन्न प्रकार के चिन्हों के बारे में चर्चा कीजिए। तो बच्चों ये थी आज की हमारी EVS की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.